हेलो ट्रेडर्स, आज के एनालिसिस की शुरुआत करते हैं nifty के 30 मिनट चार्ट से। यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें वेव फाइव का जो इंटरनल वेव काउंट है वहाँ से वन और टू कंप्लीट हो चुके हैं। वेव थ्री और वेव फोर जो है यहाँ पे एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स करेक्शन टाइप का यहाँ पे पूरा हुआ है one zero five six three पे। और यहाँ से जो है वेव फाइव one zero five six three से कल के वीडियो में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे ये एक एंडिंग डायगोनल पैटर्न हो सकती है, लेकिन एंडिंग डायगोनल जो है वेव फोर को पूरा होने के बाद ही हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन हमने एडवांस में कोशिश की थी आइडेंटिफाई करने की, तो यहाँ पे क्या हुआ 161 परसेंट प्रोजेक्शन जो है उसके नीचे जनरली वेव थ्री अगर एंडिंग डायगोनल है तो क्लोज होता है और उसके वहाँ से वेव फोर स्टार्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पे हमें 161 परसेंट प्रोजेक्शन के ऊपर nifty ट्रेड करता हुआ आज मिला, तो ये पॉसिबिलिटी अभी के लिए हम निगलेक्ट करते हैं। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो यहाँ से वेव फाइव का अगर हम काउंटिंग करने की कोशिश करें तो यहाँ पे वन और टू कंप्लीट हो चुके हैं और मेरे ख्याल से वेव थ्री यहाँ पे पूरा हो चुका है। तो अगर यहाँ पे काउंटिंग की बात करें तो अभी भी लग रहा है कि ये सिर्फ थ्री वेव मूव ही लग रहा है। और प्रोजेक्शन की बात करें, वेव फाइव का प्रोजेक्शन अगर हम निकालें तो 38 और 61 ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं और 100 परसेंट प्रोजेक्शन आ रहा है डबल वन टू वन सिक्स पे, राइट। तो इस रेंज में जो है कहीं पे भी वेव फाइव पूरा हो सकता है। अभी के लिए हमें लग रहा है कि शायद वेव फोर के लिए हमें एक रिट्रेसमेंट देखने को मिल जाए। तो रिट्रेसमेंट रेंज आ रही है वन ज़ीरो नाइन टू नाइन से लेके वन ज़ीरो एट सिक्स वन, इस रेंज में जो है एक वेव फोर के लिए हमें डिक्लाइन मिल सकता है और वहां से फिर से वेव फाइव, इसका वेव फाइव हमें ऊपर की तरफ फिर से देखने को मिल सकता है। तो उसके बाद ये एक पूरा इम्पल्स हो सकता है और उसकी रेंज जो है ये हो सकती है, मैक्सिमम रेंज आ रही है डबल वन टू वन सिक्स पर। तो इसके हिसाब से आप nifty में अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बना सकते हैं। और अगर Bank Nifty की बात करें तो यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे थर्टी मिनट चार्ट में कि ये एक इम्पल्सिव डिक्लाइन है और वहाँ से हमें ये इस रेंज में करेक्टिव बाउंस देखने को मिल सकता है और वहाँ से फिर से एक डिक्लाइन आ सकता है। अभी तक का जो बाउंस है वो का, काफ़ी शार्प है। यहाँ से अगर हम बात करें खास करके आ, कल की, तो वहाँ से हमें एक शार्प बाउंस देखने को मिला है। आज भी एक गैप अप ओपनिंग हमें देखने को मिला है। तो इंडिकेशन अभी भी डिक्लाइन के Bank Nifty में भी नहीं आ रहा है। अगर इमीडिएट मूव की बात करें तो इमीडिएट सॉरी रिट्रेसमेंट रेंज जो है उसमें Bank Nifty ऑलरेडी यहाँ पे एक लो बना चुका है ट्रिपल टू वन फाइव का इस रेंज में ही। तो यहाँ से हो सकता है कि फिर से एक हमें इम्पल्सिव मूव देखने को मिल सकता है। और अगर double two one four seven के नीचे ट्रेड करता है तो ही हम Bank Nifty को नेगेटिव मान सकते हैं। अदरवाइज अभी भी Bank Nifty भी पॉजिटिव जोन में ही ट्रेड कर रहा है। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।